हेलो दोस्तों, क्या आपके पास एक्सेस cash है और आप उस cash को बैंक के अंदर deposit करना चाहते हो, पर आप डरते हो कि कहीं आपको incometax का नोटिस ना आ जाए? तो दोस्तों, मेरी इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कितना cash at a time bank के अंदर जमा कर सकते हो, ताकि आपको ना तो incometax का कोई नोटिस आए और ना ही एक्सेस cashdeposit के ऊपर आपको कोई बैंक चार्जेस लगाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना आज का ये video on the topic cash deposit in saving bank account and current account. तो दोस्तों, ये आज का सबसे ज़्यादा हॉट टॉपिक है। ये हॉट टॉपिक इसीलिए है क्योंकि मैक्सिमम लोगों की यही क्वेरी होती है कि हम अपने बैंक अकाउंट में कितना cash at a time deposit कर सकते हैं और एट ए टाइम कितना विड्रॉ कर सकते हैं, या पूरे साल भर में कितना deposit कर सकते हैं और या कितना हम विड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं ये वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप मेरे पेज पर नए हो, अगर अभी तक आपने मेरे पेज को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों मेरे इस YouTube channel को आप ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियोस को लाइक करिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं अगर मेरे वीडियो में आपको कोई भी तरीके की कमी लगती है या खामी लगती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना आज का यह हॉट टॉपिक। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं आज का अपना topic cash deposit in saving bank account से। दोस्तों, आप सभी को बता दूं कि आप वन शॉट में एक दिन के अंदर 1 लाख रुपए से ज़्यादा सेविंग बैंक के अंदर जमा नहीं कर सकते और 10 लाख रुपए से ज़्यादा पूरे financial year में सेविंग बैंक अकाउंट के अंदर जमा नहीं कर सकते। अगर आप 1 लाख से ज़्यादा या 10 लाख से ज़्यादा इन अ financial year आपके savingaccount में जमा करते हो तो उस सिचुएशन में बैंक के ऊपर ये अनिवार्य हो जाएगा कि ये आपकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है incometax department को दे दी जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं cash deposit in current account की लिमिट्स के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप पर डे के अंदर 1 लाख रुपए से ज़्यादा savingaccount के अंदर जमा नहीं कर सकते, उसी तरीके से आपके currentaccount में भी आप 1 लाख रुपए से ज़्यादा पर डे के अंदर जमा नहीं कर सकते। अगर आप 1 लाख रुपए से ज़्यादा आपके currentaccount में जमा करते हैं तो आपको वैसे ही जैसे savingaccount के अंदर होता है कि बैंक आपकी सारी की सारी जानकारी incometax department को भेज देगा और उसी बेसिस पे incometax department आपको शो कॉज नोटिस इशू कर सकता है। तो दोस्तों, आपके currentaccount में भी आप 1 लाख रुपए से ज़्यादा cash पर डे के अंदर deposit ना करें और उसी तरीके से आप आपके currentaccount के अंदर साल भर के अंदर 50 लाख रुपए से ज़्यादा cash deposit नहीं कर सकते और 50 लाख से ज़्यादा विड्रॉ भी नहीं कर सकते। अगर आपने साल भर के अंदर currentaccount के अंदर 50 लाख रुपए से ज़्यादा अगर जमा किया है या विड्रॉ किया है तो उस सिचुएशन में भी आपको incometax का नोटिस आना तय है। तो दोस्तों, आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जितना जितना ज़्यादा हो सके cash ट्रांजैक्शंस को अवॉइड करिए और ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के अंदर डील करिए, ताकि आपको फ्यूचर में किसी भी प्रकार की incometax की नोटिस आने की प्रोबेबिलिटी कम से कम रहे। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि आप अगर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको incometax की नोटिस नहीं आएगी। दोस्तों, प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है। दोस्तों, मैं जानता हूँ आप सभी के मन में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आ रहा होगा अभी कि अगर मेरा एक से ज़्यादा savingaccount है या एक से ज़्यादा currentaccount है तो मैं उस सिचुएशन में cash के ट्रांजैक्शन को कैसे डील करूँ। तो दोस्तों, आप सभी को बता दूं, आपके जितने भी बैंक अकाउंट होते हैं, चाहे वो करंट हो या सेविंग हो, ये आपके पैन कार्ड से लिंक होते हैं। तो ये गवर्नमेंट या incometax के नज़र में एक ही बंदे का अकाउंट होता है और वो गवर्नमेंट उसे एक ही बैंक अकाउंट कंसिडर करेगी। तो होप आपको मेरी ये बात समझ आई होगी और आपका डाउट भी क्लियर हुआ होगा। तो दोस्तों, अपना ये वीडियो एंड करने से पहले मैं आपको कुछ और छोटे सा एक एक्स्ट्रा 2 पॉइंट्स बताना चाहूँगा cashdeposit से रिलेटेड, जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। आप savingaccount और currentaccount के अलावा भी कहीं और cashdeposit करते हो बैंक के अंदर, तो वहाँ पर भी आपको cashdeposit की लिमिट्स को ध्यान में रखना होगा। पहली चीज़ या पहली जगह जो होती है फिक्स्ड deposit. दोस्तों, आप एफडी जो है 10 लाख से ज़्यादा का cash में नहीं कर सकते हो। अगर आप 10 लाख से ज़्यादा का अगर एफडी करते हो cash में तो आपको incometax का नोटिस ज़रूर आ जाएगा। और उसी तरीके से अगर आप आपका क्रेडिट कार्ड का पेमेंट करते हो तो आप आपका जो भी बिल जनरेट होता है मंथली, उसको भी आप 1 लाख से ज़्यादा का बिल cash पेमेंट में नहीं कर सकते। अगर आप आपका क्रेडिट कार्ड का पेमेंट 1 लाख रुपए से ज़्यादा करते हो तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप कैशलेस जाइए, आपके नेट बैंकिंग से पेमेंट करिए या आपके डेबिट कार्ड से पेमेंट करिए, या तो बैंक में ऑटो पे कर दीजिए, जो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट से पैसा क्रेडिट कार्ड का डिडक्ट हो जाएगा। तो ये 2 पॉइंट भी आप कंसीडर ज़रूर करिए जब आप cashdeposit करने जाते हो बैंक में। तो दोस्तों, I hope कि आप सभी को ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी की नॉलेज में आज और थोड़ी बढ़ोतरी हुई होगी। तो दोस्तों, मेरे ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस के लिए मुझे आप सभी के सपोर्ट की ज़रूरत है और आप सभी के मोटिवेशन की ज़रूरत है। तो आपका सपोर्ट और मोटिवेशन, आपका एक सब्सक्राइब, आपका एक लाइक, आपका एक कमेंट और शेयर होगा मेरे लिए। तो दोस्तों, मेरे YouTube channel को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करिए अगर आप मेरे इस YouTube channel पर नए हो या अगर पुराने हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ मेरे इस YouTube channel को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करिए और आपके फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स में मेरे वीडियोस को शेयर करिए ताकि वो भी अपने नॉलेज को इंक्रीज़ कर सके। तो दोस्तों, चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब।